क्या आपका weight loss बहुत अच्छा हो रहा था लेकिन अब आपका वज़न जो है वो स्टक हो गया है? तो अपने स्टक वेट को और अपनी बेली के फैट को किस तरह से कम कर सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Zainab Gondal, मैं क्लिनिकल nutritionist और डाइटिशियन हूं, फूड टेक्नोलॉजिस्ट हूं और मेरे पास बहुत सारी पेशेंट्स, स्पेशली फीमेल्स, मेल्स भी, लेकिन स्पेशली फीमेल्स आती हैं जो कंप्लेन करती हैं कि उनकी लोअर बेली जो है वो बहुत मेहनत के बाद भी कम नहीं हो रही। और मेल में ये प्रॉब्लम आता है कि उनका पूरा जो बेली है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो उसको वो किस तरह से कम कर सकते हैं। अब जब बात आती है बेली की तो ये एक ऐसी चीज़ है जिसको कम करना जो है वो बहुत एक टास्क होता है, क्योंकि अक्सर लोगों को ये लगता है कि अगर हमने अपने belly fat को कम करना है तो सिर्फ हमने पेट की एक्सरसाइजेज़ ही करते चले जाना है तो हमारा belly fat जो है वो कम हो जाएगा। ऐसा नहीं होता। I am one of them जिसने अपना वज़न ख़ुद कम किया है। मैंने तकरीबन तकरीबन अपना पंद्रह से सत्रह किलो wazan kam किया है और मुझे इस चीज़, मुझसे ज़्यादा ये अच्छी चीज़ कोई नहीं समझ सकता कि आपकी बेली जो है उसको किस तरह से आपने कम करना है। नंबर वन चीज़, जब भी हम किसी की पर्सनालिटी को नोटिस करते हैं, उसकी ड्रेसिंग को देखते हैं, तो उस हमारी नज़र उसके जो है वो ड्रेस पे जब पड़ती है तो हम उसकी बेली को ही नोटिस करते हैं। अगर वो बहुत बॉडी डी शेप्ड, बेली बहुत बड़ी हो तो हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरी वीडियोस को ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी अपने belly fat को कम कर सकें। Thank you. अच्छा, belly fat जो है उसको हम जिम जाकर भी कम नहीं कर पाते। अक्सर जिम जाते हैं, बहुत टफ एक्सरसाइजेस करते हैं, पेट कम नहीं होता। बहुत सारे कावे पी लेते हैं, बहुत सारी चाय, बहुत सारी मेडिसिन्स यूज़ कर लेते हैं, लेकिन पेट का फैट जो है वो कम नहीं होता। क्यों नहीं होता? ये एक ऐसा सवाल है जो हम सब खुद से भी पूछते हैं और मेरे पेशेंट्स जब आते हैं तो वो मुझसे भी करते हैं। ऑफ कोर्स आपके माइंड में भी ये सवाल आता होगा कि पेट का फैट ही क्यों कम नहीं होता। हम जब भी weight loss की जर्नी स्टार्ट करते हैं, हमारा टारगेट ऑलवेज ये होता है कि हमारा वेइंग स्केल पे जो वज़न है वो कितने किलो कम हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल, आपका वज़न सत्तर किलो है, सेवेंटी से आपका दिल करता है मेरा वेट एकदम से फिफ्टी केजीज हो जाए। That's not possible. बीस किलो आपने कम करना है। अगर आप बीस किलो कम कर भी लेते हो in one month, in two months, in three months, और आपने प्रॉपर डाइट नहीं ली, प्रॉपर आपने एक्सरसाइज नहीं की, तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सैगी यानी लटक जाएगी, ढलक जाएगी, बॉडी की कोई शेप नहीं रहेगी।
Weight loss जब भी होता है वो हेड टू टो होता है। हेड टू टो से मेरा मतलब ये है, सबसे पहले आपका फेस श्रिंक होता है, देन आपकी नेक, शोल्डर्स, आर्म्स, उसके बाद आपकी चेस्ट, बैक, बेली। सबसे मुश्किल जो फैट होता है वो आपका लोअर बेली और थाई फैट जाता है, क्योंकि ये आपका मसल बहुत बड़ा होता है। एक और मज़े की आपको बात बताऊं, जब आप wazan kam karte हैं आपके हाथ भी पतले होते हैं, आपके पाँव भी पतले होते हैं। अक्सर लोगों को ये नहीं पता होता और बहुत सारे पेशेंट्स मुझे कह रहे होते हैं मैम मुझे तो मेरे जूते खुले हो गए हैं, and that is fact, that is true. अब आपने belly fat कम करना है तो आप क्या करो? सबसे पहली चीज़ जो मॉर्निंग में प्री कह लो कि ब्रेकफास्ट में आपको हमेशा बताती हूँ अपने न्यूट्रास्यूटिकल, चाहे वो ज़ीरा वाटर है, चाहे वो अजवाइन है, चाहे वो मेथी दाना है, चाहे मैं अक्सर पेशेंट्स में करेला जूस देती हूँ, खीरे का जूस देती हूँ, वो आपके लिए एक मेटाबॉलिज्म का किक स्टार्ट बिल्कुल होता है। आपका वज़न अगर एक महीने में दो किलो फॉर एग्जांपल कम होना था तो इसके साथ आपका तकरीबन तीन से साढ़े तीन किलो वज़न कम होता है, क्योंकि ये आपके लिए फैट बर्निंग प्रोसेस होता है तो बहुत आसानी से आपकी जो बेली है उसको भी कम करता है। नंबर टू, आपने जब भी एक्सरसाइज करनी है आपने पूरी बॉडी को ट्रेन करना है। आपने सिर्फ एब्स, आपने सिर्फ स्क्वाट्स, आपने सिर्फ प्लैंक नहीं करना। प्लीज़ फॉर गॉड सेक ऐसा ना करें, आप अपनी बॉडी को डी शेप कर लोगे। ट्रेनिंग करनी है तो फुल बॉडी की ट्रेनिंग कीजिए जिसमें आप अपने मसल्स को ट्रेन करें। मसल बनाना अच्छी बात है। हम लोग क्या करते हैं, हम बहुत ज़्यादा जो है वो डाइट की तरफ जाते हैं जिससे हमारा मसल ही लूज़ हो जाता है। Muscle is very good for your health. Muscle आपके लिए आपकी एनर्जी है, आपकी ताकत है। आप अपने आर्म्स को भी ट्रेन करो, अपने बाजू को, अपनी थाई को, अपनी लेग को, हर चीज़ को आपने ट्रेन करना है and that is very important. Number three चीज़ अगर हम डिस्कस करें तो वो क्या होगी, हमने कैलोरी डेफिसिट में जाना है। कैलोरी डेफिसिट में जाने से मेरी मुराद ये है, आप बहुत ज़्यादा फ्राई चीज़ें ना खाओ, फास्ट फूड का इंटेक बहुत ज़्यादा ना करो, मीठी चीज़ें बहुत ज़्यादा ना खाओ, लेकिन नॉर्मल रोटी, चावल, दाल, सालन, गोश्त कभी भी किसी के भी कहने पे आपने नहीं छोड़ना। उसके साथ नंबर फोर जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है, लुक व्हाट यू ईट। आप क्या खा रहे हो उस पर फोकस करो। जब भी आप खाना खाने बैठे, चाहे आपका टीवी है, आपका फ़ोन है, किसी से आप बात कर रहे हो, सब बंद कर दो, अपने खाने पे ध्यान दो, आप क्या खा रहे हो। नंबर फाइव, अपने आप को ये बताओ एवरी टाइम कि मैं ये काम कर सकता हूँ। If I am saying to myself, I say Zainab मैं अपना wazan kam kar सकती हूँ, एंड ट्रस्ट मी ये चीज़ बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करती है। जो सिग्नल आप अपने ब्रेन को देते हो, ब्रेन उस पर एक्शन भी लेता है और वर्क भी करता है। नंबर सिक्स, जो कि एक बहुत आप कह लो इम्पॉर्टेंट पार्ट है वो आपका ये है आपकी स्लीप। आपका स्लीप साइकिल जो है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपकी नींद पूरी नहीं होती तो आपका belly fat कभी भी कम नहीं हो सकता, क्योंकि वो स्टबन फैट होता है। स्टबन फैट का मतलब ये है, एक फैट वो होता है आपने तीन चार दिन ज़्यादा खाना खाया, बॉडी में फैट आया, आपने नेक्स्ट टू डेज डाइट की, वो वज़न गिर गया, ख़त्म हो गया, वो आपका स्टबन फैट नहीं है। स्टबन फैट ये है जो आपका बचपन से या चार पाँच सालों से या सात आठ सालों से बॉडी में जमा हुआ है, उस फैट को निकालना बड़ा मुश्किल होता है। इसकी एग्जांपल मैं आपको ऐसे देती हूँ, आपका कोई बॉक्स हो जिसमें आपने ऑयल डाला हुआ हो या आपने आटा डाला हुआ हो, आप जो न्यू आटा डालते हो या न्यू ऑयल डालते हो उसको निकालना आसान होता है, लेकिन जो बैक साइड पे लगा हुआ होता है, जो थोड़ा पुराना या पिछली बार का होता है, उसको स्क्रेप करना, निकालना मुश्किल है। Same is the example with your fat. Stubborn fat है वो आपका, उसको आपने निकालने के लिए मेहनत करनी है। अगर तो आप ये सारे पॉइंट्स फॉलो करते हो belly fat के लिए, अगर कोई भी आपको ये कहता है ना कि ये स्पेसिफिक चीज़ इस्तेमाल कर लो, तो वो आपको चीट कर रहा है, आपके साथ झूठ बोल रहा है। आप इन सारे पॉइंट्स को फॉलो करो, सबको अपनी लाइफ में ऐड करो, अपना लाइफस्टाइल चेंज करो और आप देखोगे कि आप किस तरह अपना लोअर बेली भी कम करते हो, अपना थाई फैट भी कम करते हो और एक ऐसा सस्टेनेबल गोल अचीव करते हो जो लाइफ टाइम आपके साथ चलेगा। मैं उन डाइट प्लान्स पे बिल्कुल फॉलो नहीं करवाती लोगों को जो दो दिन के लिए wazan kam karen फिर वज़न बढ़ाना शुरू कर दें। Not at all, that's not my style. मेरा काम ये है, एक बार वज़न कम हो गया, गुड टू गो, अब ज़िंदगी में दोबारा कभी वेट गेन की तरफ नहीं जाना। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप किन किन पॉइंट्स को फॉलो करेंगे। Thank you so much.